हेलो दोस्तों मैं साइलेस मिस्त्री हूँ टेकट 62 में आपका स्वागत है आसुस FX505DT लेपटोप के फैंस को कैसे साप करना है वो मैंने इस वीडियो में बताया है लंबे समझ तक यूज होने से लेपटोप के कुलिंग फैंस पर दूल मिट्टी जमा हो जाने से कुलिंग क यह आसुस का FX505DT लेपटोप है यह लेपटोप ग्राफिक डिजैन के लिए यूज होता है इसलिए कुलिंग फैंस ज्यादा चलते हैं हीट के हिसाब से फैं की स्पीड अपने आप बढ़ती और गट्ती है थोड़े दिनों से इसके फैंस ज्यादा आवाज कर रहे थे त 7,8,9,10 और 11 स्क्रू खुलने हैं उपर के 6 स्क्रू लंबे हैं और नीचे के 5 छोटे हैं तो कौन सा स्क्रू कहां से निकाला है वो याद रख्येगा अब पीछे का कवर खुलने के लिए ऐसा एक अन्यूस प्लास्टिक कार्ड या ऐसी कोई प्लास्टिक की चीज लेके गुरू में डालके दीरे से डक्कन को अलग कर लीजिए ये देखिए फैन पर कितनी दूल मिट्टी जमा हुई है दूसरे पैन पर थोड़ी कम है दोनों फैन को ब्रस से साप कर दीजिए देखिए दोनों फैन एकदम साफ हो गए है अब डक्कन लगा दीजिए और हलके से प्रेस कर दीजिए उपर की तरफ छे लंबे स्कुरूज लगाने है और नीचे पांच छोटे लिजिए हमने लेप्टोप के फैन्स को साफ कर दिया है अब ये आवाज नहीं करेंगे मैंने इस लेप्टोप में रेम और हर्डिस इंस्टल करने पर एक वीडियो बनाया है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है तो मिलते हैं अगले वीडियो में